Hi friends, welcome to VS fashion. मेरे पास एक मम्मी का पुराना साड़ी है, सोच रही थी क्या करूँ क्या करूँ, फिर दिमाग में आइडिया आया कि कुछ करा जाए इससे। मैंने सिर्फ आधी साड़ी का ही यूज़ किया है, जो रेड वाला पार्ट है उसको मैंने कुछ भी नहीं किया, उसको ऐसे ही छोड़ दिया है। सिर्फ ये वाले हिस्से का ही मैंने टॉप बनाया है, सिर्फ आधी सीढ़ी, I think 2.5 metre के आसपास होगा। मैंने 2.5 इंच के आसपास गले का जो चौड़ाई है वो रखा है और 3 इंच का मैंने शोल्डर रखा है। और जितना शोल्डर और गले को जितना मिलाकर जो आता है उतना ही आर्म होल लेना चाहिए हमें। और जो चेस्ट है वो मेरा 32 इंचेस है, तो उसका 1/4 भाग और 8.5 और 2 इंच एक्स्ट्रा रखा और 1 इंच पर निशान लगाया, फिर 1.5 इंच पर निशान लगाया। बैक फ्रंट वाला और बैक साइड के लिए है, फ्रंट के लिए 1 इंच का और बैक साइड के लिए 1.5 इंच का। और नेक मैंने 4.5 रखा है फ्रंट नेक, और लेंथ मैंने 15 रखा है, आधा इंच ऊपर से दबेगा और आधा इंच नीचे से दबेगा। इसको कट कर ली मैंने। और जो मेरा कमर है वो 28 इंचेस का है, तो मैं 7 इंचेस पर मार्क कर कर 2 इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। और बैक नेक मैंने 1 इंच कम कर दिया है, 4 इंच का रखा है मैंने। दोनों पार्ट को अलग कर दी। फिर उसके बाद ये बैक साइड है, फ्रंट पार्ट है, फ्रंट पार्ट को मैंने कट कर लिया। और जो नीचे का पार्ट है मैंने 14 इंचेस ऊपर से छोड़कर फिर मैंने नापा। ऐसे नापने से इजी होता है। टोटल लेंथ है आपको सामने दिख ही रहा होगा। तो मैंने उसमें से 1.5 इंच बढ़ाया है, क्योंकि जो 1 इंच है वो अंदर की तरफ फोल्ड होगा और आधा इंच ऊपर से दबेगा। और विड्थ के पास भी मैंने 1.5 इंच के आसपास बढ़ाया है, 2 इंच के आसपास।
मैंने कट तो कर दिया, फिर 1 इंच मैंने माइनस किया क्योंकि अस्तर जो है मेन फैब्रिक से 1 इंच कम ही रहना चाहिए। और जो मेरा अस्तर है उसको मेन फैब्रिक के ऊपर, मेन फैब्रिक को मैंने 4 फोल्ड किया है और उसको ऊपर अस्तर रखकर मैंने इस तरह से काट लिया। और मैं हमेशा एक्स्ट्रा ही काटती हूँ ताकि बाद में दिक्कत ना जाए। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैंने काट लिया। इसको I think 6 fold के आसपास मैंने फोल्ड किया। ये नीचे का पार्ट है क्योंकि इसमें चुन्नटें आएंगी और थोड़ा अच्छा भी दिखना चाहिए, इसलिए मैंने थोड़ा सीधा सीधा ही काटा है। और जो बचा हुआ पार्ट है उसी से मैं हैंड स्टिच करूँगी। इसे मैंने नाप लिया है। मेरे हैंड्स का लेंथ है 20 इंचेस, तो 21.5 मैंने लिया है, 1.5 इंच, क्योंकि 1 इंच नीचे से दबेगा और आधा इंच ऊपर से। मैंने जो हैंड्स का जो शेप है वो मैंने ऐसे ही दे दिया क्योंकि इसमें चुनटें आएंगी तो उतना नहीं पता चलेगा। ये साड़ी थोड़ा इधर उधर होता है, थोड़ा संभल कर सिलना पड़ता है। और जो मेन फैब्रिक है उसको मैंने ऐसे सीधा रखा और उसके ऊपर अस्तर रखकर मैंने कच्चा सिलाई किया है, बड़े बड़े सिलाई, ताकि खोलने में इजी हो। और ऐसे स्टिच करने से आपके नेक को स्टिच करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई भी झोल नहीं आएगा। और थोड़ा अच्छे से इसको आगे पीछे देखते हुए इसको स्टिच कीजिए ताकि कपड़ा जो है डबल फोल्ड ना हो जाए। इसी तरह मैंने 3-4 जगह I think कच्चा सिलाई कर लिया है। कच्चा सिलाई करने के बाद जो गले के पास है वो मैं पक्का सिलाई करूँगी, वो भी बारीक वाला। पक्का सिलाई करने के बाद मैं इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी।
जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर लूँगी और जो कोने कोने वाला हिस्सा है उसको कट करना पड़ता है, वरना झोल आता है इसमें। मैंने अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया और एकदम बारीक पास से बारीक सिलाई करना है, जो देखने में अच्छा दिखता है। और मैंने जो सिलाई है उसको पूरा मैंने खोल लिया है, जो भी कच्चा सिलाई मैंने किया था। फिर उसके ऊपर जो अस्तर है उसको मैं फिर से कच्चे सिलाई से ही मेन फैब्रिक से अटैच करूँगी, ताकि स्टिचिंग करते समय वो इधर उधर ना हिले और परफेक्ट रहे। और इसको एकदम संभल कर सिलिएगा, क्योंकि जो कपड़ा है वो बहुत ही फिसलता है, तो अच्छे से देख कर सिलिएगा, वरना आपको पूरी सिलाई खोलनी पड़ेगी। ऐसे स्टिच करने के बाद जो एक्स्ट्रा क्लॉथ है उसको मैं सीज़र की सहायता से पूरी तरह से कट कर लूँगी। इसी तरह मैं और एक कपड़े को भी, जो इसका दूसरा पार्ट है, फिर इसके बाद हम लोग इसको बीच से फोल्ड करने के बाद इसका ब्रेस्ट पॉइंट निकालेंगे। आपके ब्रेस्ट पॉइंट के हिसाब से इसे मार्क कर लीजिए और इसको फोल्ड करके इस तरह से करोगे तो दूसरी तरफ भी छप्पा पड़ जाएगा, जिससे ईज़िली आप स्टिच कर सकते हो। और मैंने जो बैक साइड का है पार्ट है उसको भी मैंने इसी तरह से स्टिच कर लिया है। और दूसरे दोनों पार्ट को, शोल्डर्स को आपस में जॉइंट कर दूंगी। दोनों शोल्डर्स को मैंने जॉइंट कर लिया है। जो मेरा हैंड्स है उसको मैंने एक सुई की सहायता से इस तरह से, जो ऊपर का पार्ट है हैंड्स का, उसको मैंने इस तरह से सुई में अटैच डाला, जिससे चुन्नट बनेगी।
और ज़्यादा इसमें कंझट भी करने की ज़रूरत नहीं है, बार बार चुनट लगाने की। ये एक तरीका है, आप भी ट्राई कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने इस पर पक्का सिलाई कर दिया है ताकि वो इधर उधर घसके ना। जो नीचे का पार्ट है उसको मैंने डबल फोल्ड करके इस तरह से स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद इससे 5 इंच की दूरी पर मैं निशान लगाऊंगी जहां से चुन्नटें आएंगी। इलास्टिक मैंने 9.5 इंच के रखा है क्योंकि इसमें जो आधा आधा इंच है वो दब जाएगा। और मैंने इस पर कच्चा सिलाई किया और दोनों तरफ से धागों को खींच दिया। आप इस तरह, मैंने इसमें 3 तरीके बताए हैं चुन्नट डालने के, तो ये सेकंड तरीका है। मैंने कच्चा सिलाई किया और दोनों तरफ से धागों को खींच दिया और इस तरह से मैनेज करके इलास्टिक को फिट करके मैंने खींचते हुए स्टिच कर लिया। ये उल्टी तरफ है और मैं इसे अटैच कर दूंगी हैंड्स को। और हैंड्स को ज़्यादातर मैं बीच से ही अटैच करती हूँ, मुझे वैसे ही कंफर्टेबल लगता है। हैंड स्टिच करने के बाद उसमें मैंने साइड्स जॉइंट कर रही हूँ। जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैंने कट कर लिया, जो वेस्ट पार्ट है। और नीचे का पार्ट है उसके अंदर का जो अस्तर है उसको भी मैंने दोनों तरफ से स्टिच कर लिया अच्छी तरह से।
जो नीचे का चुन्नट वाला पार्ट है उसको मैं डबल फोल्ड करके इस तरह से स्टिच कर लूँगी पूरी तरह से। और इसको मैंने हाथों से चुन्नट दिया, छोटे छोटे चुन्नट। इस तरह चुन्नट देने के बाद जो अस्तर है उसको मैं चौड़ाई देख रही हूँ कितना है, और उसी से मेन फैब्रिक का भी मैंने चौड़ाई ले लिया और उसको वहाँ से पकड़कर मैंने स्टिच कर दिया। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैं कट कर लूँगी। और इस तरह से अटैच कर लेंगे। और दोनों का जो भाग है वो अंदर की तरफ ही रहना चाहिए, क्योंकि इसे हम पलटेंगे नहीं, इसीलिए। इस तरह से पूरा पूरा स्टिच करने के बाद इसको अपर पार्ट को इससे अटैच करेंगे। और जहाँ से हमने स्टिच किया है, जो दोनों का जो जॉइंट है, साइड जॉइंट, वहाँ से दोनों को अटैच करेंगे, तब परफेक्ट आएगा। उसके बाद जो अस्तर है उसको भी मैंने डबल फोल्ड करके इस तरह से स्टिच कर लिया है। और ये रहा टॉप। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks to waching my channel.